विल्कम बैक टो मैं चानल नीलूस क्लास्रूम आउ कुछ नया सीखें हेलो फ्रेंज विल्कम बैक टो मैं चानल और आज हम सीखेंगे एडिशन और फाइव डिजित नंबर सबसे पहले तो एडिशन होता क्या है किसी भी नंबर को जब हम एड करते हैं उन्हें जोडते हैं तो उसे एडिशन कहते हैं वन विए टू नंबर तो भी अड़ेड और कॉल अड़ेड और अनिन अबर विए गेट आफ तर आदिंग टू नंबर इस कौल दा सम तो previous class में हमने how to add 4 digits देखा था और अब हम 5 digits add करेंगे तो हम किसी भी दो number को किसी भी order में add कर सकते हैं यह एक addition का fact है you can add 2 or more numbers in any order and the sum will remain the same and when we add 0 to a number the sum is the number itself this is the second fact about addition when we add 1 to a number we get the next number or the successor of the given number and this is the third fact about the addition तो चलिए start करते हैं 5 digit numbers का addition तो सबसे पहले 5 digit है number लिख लेते हैं 34653 को हमें add करना है 26679 ठीक यह है 5 digit number तो अब हमें इसे place value पे लगाना है तो कभी भी हम नंबर को add करते हैं तो हमें once से start करना होता है first we add the ones then tens, hundred, thousand, ten thousand तो चलिए शुरू करते हैं right से left की तरफ हमें जाना है 9 plus 3 is 12 तो किसी भी column में हम two digit नहीं लिखेंगे हमेशा हमें one digit लिखना है one digit और one से हमेशा याद रखना है कि once की ही place लिखनी है once digit तो 12 का two लिखेंगे जो tens का one है वो next number पे जाके carry over हो जाएगा मतलब next number इसका क्या है tens की position पे then 5 plus 7 is 12 plus 1 carry over number को add किया जाता है 5 plus 7 is 12 plus 1 13 दो digit में आया तो ones की place का number लिखेंगे और फिर 13 का जो one है वो चला जाएगा next 100 की place पे अब यहाँ जाके वो add होगा then 6 plus 6 is 12 and 12 plus 1 is 13 then 13 then again 3 यहाँ पे और 1 carry over 1000 की place पे 4 plus 6 is 10 plus 1 carry over को हमेशा add करना है हो गया 11 फिर यहाँ 1 और जो 10 की place का था वो next 10,000 की position पे carry over होगा then 3 plus 2 is 5 plus 1 6 so हमारा सम है 61,332 61,332 so 34,653 को हमने आड किया 26,679 से तो हमारा सम आया 61,332 तो यह जो दो है numbers इन्हें हम बोलते हैं add and इसे कहते हैं add and इन्हें किसी भी order में लिखेंगे answer हमें इतना ही मिलेगा तो एक और example हम देखते हैं यह हमने यहाँ पे number लिखा 25,567 plus 28,477 तो इसे भी ऐसे ही करना है जैसे हमने previous किया 7 plus 7 is 14 so ones की place का ही digit लिखना है 4 और जो 1 है वो next number पे carry over हो जाएगा 6 plus 7 is 13 13 plus 1 is 14 same यहाँ पे ones का number लिखेंगे और tens का यहाँ पे carry over हो जाएगा 5 plus 4 is 9 9 plus 1 is 10 so यहाँ पे 0 और यहाँ पे 1 carry over 5 plus 8 is 13 13 plus 1 is 14 फिर carry over 10,000 की place पे 2 plus 2 is 4 plus 1 is 5 so our sum will be 54,000 and 44 तो इस तरीके से हमें sum को करना है जैसे हमने previous classes में 2 digit, 3 digit, 4 digit की थी similarly 5 digit हमें करना है और वैसे ही number next number पे carry over होते जाएंगे जैसे 3 digit, 4 digit, 2 digit पे हमने किये थे तो वीडियो की से नाया है तो प्लीज इसे like करिएगा share करिएगा चैनल पे नया है तो subscribe करना मन भूलेगा मिलते पने नेक्स वीडियो में तब तक कि लिए bye, take care